हेलो प्यारे बच्चों, welcome to Allen. बेटा अपना Brainstorm series चल रहा है जिसमें आपको डेली एक एडवांस लेवल का प्रॉब्लम करवाया जाता है ना, ठीक है, जो कि आपको सोचने पे मजबूर करता है। तो लास्ट क्लास में आपको ये क्वेश्चन प्रोवाइड किया गया था, हम्म तो होपफुली आप लोगों ने ट्राई किया होगा। जिससे सॉल्व हो गया बहुत अच्छा, और जिससे सॉल्व नहीं हुआ वो अभी सॉल्यूशन देखो, होपफुली आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। देखिए हाँ बेटा, यहाँ पे अपने को एक सिस्टम ऑफ इक्वेशंस गिवन है और इक्वेशंस जो है they are logarithmic equations, log involved है, ठीक है। और क्या ऑब्जर्व किया हमने इसमें कि अपना जो तीनों इक्वेशंस हैं वो सिमिलर टाइप का है कि भाई यहाँ पे हमने x की जगह अगर y replace कर दूं तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगा, y की जगह अगर z replace कर दें तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगा। अपने को दिख रहा है मतलब तीनों इक्वेशंस जो है they are of the same form. Okay, ये हमने ऑब्जर्व कर लिया, ठीक है। एक चीज और, अगर log दे रखा है तो log meaningful कब होता है? जब उसका जो इनपुट है that must be positive. तो इधर तो अपने को ज्यादा टेंशन दिख नहीं रहा है, y square है तो y square positive रहेगा, बस y should not be equal to zero, y is equal to zero पे प्रॉब्लम होगा। ओके, इस साइड पे देखते हैं, यहाँ पे भी log का जो इनपुट है x cube minus x square that should be positive, तो मैंने ये लिखा। तो यहां से इसको फैक्टर अगर किया तो ये अपने को मिल रहा है। तो एक्स स्क्वायर तो अभी हमने देखा कि एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है भाई, x का वैल्यू जीरो नहीं है, तो यहाँ पे इसको पॉजिटिव अगर करवाऊंगा तो मुझे मिला x greater than one. Okay, अब हमने देखा तीनों इक्वेशन सिमिलर टाइप का है, तो सेम अपना इक्वेशन y में बन जाएगा, सेम अपना z में बन जाएगा। तो यहाँ पे ये बोल दूं अगर x greater than one है तो similarly y will be greater than one, similarly z will be greater than one. यहां तक हम पहुंच गए, बात समझ में आई? ओके, चलिए अब हम देखते हैं तीनों इक्वेशन सेम टाइप का है, इसका बेनिफिट हम उठाते हैं। देखो कैसे बेनिफिट उठाएंगे। फर्स्ट इक्वेशन को आप ऐसे लिखो, y square is equal to, यहां से log हटाया तो ये चीज बन जाएगी फाइव का पावर log base में ten x cube minus x square. बताओ ऐसा हम लिख सकते हैं, सही बात है? हम्म ऐसा मैंने लिख दिया। अब बेटा इस चीज को चलो ठीक है, सिमिलरली मैं सेकंड में क्या लिख दूंगा, z square is equal to five का power log to the base ten अभी लिखते हैं, और लास्ट में अपने को मिलेगा x square is equal to five का पावर, ये देखो इनपुट में क्या है अपने पास, इनपुट में अपने पास आएगा y cube minus y square और यहाँ पे अपने पास आएगा z cube minus z square. ये बात अपने को समझ में आई? ओके, तीनों सेम टाइप का दिख रहा है अपने को, तो इसका बेनिफिट कैसे उठाएंगे? मैंने एज्यूम किया let let f x is equal to five का power log to the base ten x cube minus x square. हाँ बेटा, ये जो अपना एक्सप्रेशन था इसको मैंने एफ ऑफ एक्स बोल दिया। देखो फर्स्ट में क्या मिल रहा है अपने को, फर्स्ट में फर्स्ट में अपने को मिलेगा कि वाई स्क्वायर ये अपना एफ ऑफ एक्स है, तो f of x is equal to y square, ये अपने पास आया। ओके, सेकंड से अपने को क्या मिलेगा कि एफ ऑफ वाई जो है that is equal to z square, और थर्ड में अपने को क्या मिला हुआ है कि f of z that is equal to x square. यहां तक हम पहुंच गए। ओके ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। चलो एक और चीज देखो आप कि भाई अपना एफ एक्स ये है, ठीक है, इसको थोड़ा अच्छे अच्छे फॉर्म में लिखते हैं। इसको इनपुट को मैंने थोड़ा अलग फॉर्म में लिखा, अलग फॉर्म में कैसे लिखा इसको, ऐसे लिखा, एक्स स्क्वायर को अलग किया, एक्स माइनस वन को अलग किया। ओके चलो, अगर मैं आपसे पूछूं कि अपना एफ ऑफ एक्स कैसा है, इंक्रीजिंग फंक्शन है कि डिक्रीजिंग फंक्शन है? देखो बेटा इनपुट आप देखो, एक्स अपना ग्रेटर देन वन है, तो अगर एक्स का वैल्यू वन से बढ़ाऊंगा तो ये चीज इंक्रीज करेगी, एक्स स्क्वायर भी इंक्रीज करेगा, मतलब ये जो इनपुट है वो इंक्रीज करेगा, एक्स बढ़ाने पे ये इनपुट इंक्रीज कर रहा है। तो फिर अगर मैं लॉग ले लूंगा तो भाई लॉग का जो वैल्यू वो भी इंक्रीज करेगा, सही बात है, log to the base ten वो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, तो ये पूरा का पूरा इंक्रीज कर रहा है, तो भाई फाइव की पावर में जो चीज है वो इंक्रीज कर रहा है। तो यहाँ पे ऐसा बोल दूं कि अपना जो एफ एक्स है, f x is increasing function, कोई प्रॉब्लम नहीं है अपने को। ओके, आप ऐसे भी चेक कर सकते हो कि डिफरेंशिएट वगैरह, डिफरेंशिएट करके चेक करो कि इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है। हमने डायरेक्टली देख लिया है हम्म कि अपना फंक्शन जो वो इंक्रीजिंग फंक्शन है। ओके, अब हमने क्या किया, हमने थोड़ी सी चालाकी दिखाई, हमने एज्यूम किया let x greater than y, okay ठीक है, y greater than x भी एज्यूम कर कर सकते हो। हमने एज्यूम कर लिया x greater than y, कोई प्रॉब्लम तो है नहीं इसमें। ओके चलिए, तो x अगर ग्रेटर देन y है तो क्या लिख सकते हैं हम, ऐसा लिख सकते हैं कि f of x is greater than f of y। ऐसा लिखने में कोई प्रॉब्लम है क्या? अपना f जो है वो इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो इनइक्वालिटी के दोनों तरफ हम फंक्शन लगा भी सकते हैं, f लगा भी सकते हैं और हटा भी सकते हैं, क्योंकि f अपना इंक्रीजिंग फंक्शन है, इनइक्वालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, अब अपना f of x क्या बेटा, देखिए f of x अपना है वाई स्क्वायर, ये है अपना वाई स्क्वायर और ये है अपना z square. Okay, y square is greater than z square, y z सब कुछ एक्स वाई जेड सबके सब पॉजिटिव है, वो हम शुरू में देख चुके हैं। अब यहां से क्या लिखे हम, यहां से अपने को मिला y is greater than z। Okay हम्म चलिए, तो अपने पास क्या ऑर्डर आ चुका है, x is greater than y, y is greater than z, अपने पास ऐसा आ चुका है। Okay, y greater than z तक पहुंच चुके हैं, तो अब आप ऐसा करो, दोनों तरफ मैं दोबारा से f लगाता हूं, क्या मिलेगा अपने को, f of y is greater than f of z। Okay, एक बार देखते हैं यहां तक हम किस रिजल्ट पे पहुंच चुके हैं, x greater than y greater than z। Okay, ठीक है। एफ ऑफ वाई क्या है अपने पास, f of y is z square और ये है अपने पास एक्स स्क्वायर, तो अपने पास है z is greater than x। Okay, अच्छा, यहां तक अपने पास ये रिजल्ट आ रहा था कि z जो है वो x से छोटा है, यहां पे अपने पास रिजल्ट आया कि z जो है वो x से बड़ा है, है ना। सेम एजम्पशन के थ्रू अपने पास ये कंट्राडिक्टरी रिजल्ट आ रहे हैं कि z जो है वो x से छोटा भी है, z जो है वो x से बड़ा भी है, कंट्राडिक्शन आ रहा है। तो हमने जो एज्यूम किया वो गलत है। ओके, तो क्या लिखें हम यहां से, कंट्राडिक्शन अपने पास आ गया, तो यहां से मैं लिखता हूं कंट्राडिक्शन, हाँ कंट्राडिक्शन अपने पास आ गया, तो मैं लिखता हूं कि x is equal to y is equal to z अपने पास होना पड़ेगा। ओके, अगर आप यहां पे एज्यूम करते हो कि y is greater than x, तो सिमिलरली आपके पास यहां पे कंट्राडिक्शन क्रिएट हो जाएगा। ओके, तो अपने पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, x is equal to y, और क्योंकि सिमेट्री चल रही है तो y बराबर टू z भी हो जाएगा। ओके, चलिए, तो हम इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि x y z तीनों के तीनों बराबर है। ओके, अभी सवाल अपना खत्म नहीं हुआ है। चलिए, तो इस चीज इस इंफॉर्मेशन का हम यूज करते हैं। ये चीज मैंने इरेज किया यहां से। देखो इस इंफॉर्मेशन को यूज कैसे करूं। ये जो फर्स्ट इक्वेशन है, ये जो फर्स्ट इक्वेशन है इसमें मैंने y की जगह x replace कर दिया, बस मेरे को x आ गया तो y और z तो पता चल ही जाएगा। देखिए ये क्या बनेगा अपने पास, log to the base ten, log to the base ten x cube minus x square. Okay, और आर एच एस में क्या लिखा है अपने पास, इस टू को मैं आगे ले आता हूं, है ना, तो अपने पास बचेगा टू लॉग और y की जगह मैंने रिप्लेस कर दिया x। Okay, तो अपने को ये इक्वेशन सॉल्व करने का है, x का वैल्यू आ गया तो अपना सवाल खत्म हो जाएगा। तो देखो कैसे सॉल्व करें इसको, भाई मैंने इसको कुछ एज्यूम कर लिया, log x to the base five, इसको मैंने t assume कर लिया। ओके, चलिए, तो यहां से क्या लिख सकता हूं, x is equal to five का पावर t। हम्म इधर अगर मैं रिप्लेस करूं क्या बनेगा अपने पास, यहां से एक्स स्क्वायर बाहर निकाल लिया मैंने, एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा अपने पास, फाइव का पावर टू टी। ओके, अंदर क्या बचेगा x minus one, मतलब फाइव का power t minus one. Okay, ये x cube minus x square को हमने ऐसा लिखा, सही बात है। लॉग हटाया तो ये अपना चला जाएगा यहाँ पे, इस साइड पे लिखा हुआ टू टी, तो ये अपना बन जाएगा टेन की पावर टू टी। ओके, चलो, तो अब जो अपना इक्वेशन है वो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, अब इसको सॉल्व करना थोड़ा इजी है। देखिए, हाँ बेटा, फाइव की पावर टू टी, ये तो अपना दोनों तरफ कैंसिल आउट होगा, क्या बचेगा अपने पास, फाइव की पावर टी माइनस वन, और इधर अपने पास बचेगा फोर का पावर टी। बात समझ में आई, ये चीज बचेगा अपने पास। ओके, इसको मैं ऐसे लिखता हूं, फाइव का पावर टी माइनस फोर का power t is equal to one. ठीक है, अब आप टी का वैल्यू बता सकते हो क्या कि टी का कौन सा वैल्यू होगा जो इसको सेटिस्फाई करेगा?
देखो <clears throat> hit and trial से अपने को t का एक वैल्यू तो दिख रहा है t बराबर टू वन, t का वैल्यू अगर वन ले लूं, फाइव माइनस फोर सेटिस्फाई कर रहा है इसको। ओके, अच्छा, तो अब सवाल उठता है कि भाई t is equal to one के अलावा भी कोई वैल्यू हो सकता है क्या? आप ऐसा सोचो कि भाई t is equal to one पे अगर ये चीज वन के बराबर है तो अगर मैं t की वैल्यू अगर टू कर देता हूं, सपोज ऐसे ही एज्यूम कर रहे हैं, t की वैल्यू मैंने टू कर दी, तो ये अपना हो जाएगा पच्चीस, ये अपना हो जाएगा सोलह। तो अपने को समझ में आना चाहिए कि भाई जो फाइव का पावर t है उसका वैल्यू ज्यादा तेजी से बढ़ेगा। सपोज शुरू में यहाँ पे t is equal to one पे इसका वैल्यू यहाँ पे है, सपोज इस पॉइंट पे है, और इसका वैल्यू सपोज इस पॉइंट पे t is equal to one पे, हाँ, इन दोनों का डिफरेंस है वन, सही है। तो अब अगर मैं t का वैल्यू बढ़ाऊंगा तो अपने को समझ में आना चाहिए कि भाई फाइव की पावर t का जो वैल्यू है वो ज्यादा तेजी से बढ़ेगा, फोर की पावर t का वैल्यू कंपेरेटिवली कम तेजी से बढ़ेगा। तो इनका जो डिफरेंस है बेटा, अगर यहाँ पे डिफरेंस वन था तो आगे जाके डिफरेंस जो ग्रेटर देन वन हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से हम सोच सकते हैं। ओके, अगर आप ऐसा नहीं सोचना चाहते तो आप इसको ऐसे भी सोच सकते हो कि इसको मैं डिफरेंशिएट कर दूं, डिफरेंशिएट करके भी सोच सकते हो आप। इसको मैं ऐसा लिख दूं, देखो फाइव की पावर t, five की पावर t अगर मैं कॉमन निकालता हूं तो मेरे पास बचेगा ये फोर बाय फाइव का power t is equal to one. Okay, चलिए ठीक है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं अब, तो यहां पे हम पहुंच चुके हैं t is equal to one पे। तो बेटा t का वैल्यू अगर वन आ चुका है तो हमने एज्यूम क्या किया था, हमने एज्यूम किया था x is equal to five का पावर t। तो x का वैल्यू अपने को क्या मिला, x का वैल्यू मेरे पास आएगा फाइव का पावर t, मतलब फाइव का पावर वन, तो x का वैल्यू आया फाइव। x Y z तीनों के तीनों इक्वल है, तो y का वैल्यू will be, y का वैल्यू आएगा फाइव एंड z का वैल्यू अपने पास आएगा फाइव। ओके, सिर्फ यही वैल्यूज पॉसिबल है, इसके अलावा और कोई सॉल्यूशन तो पॉसिबल है नहीं। ठीक है, तो वापस हम गए, अब ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस, तो ये तो गलत है, सिर्फ एक ही सॉल्यूशन अपने को मिल रहा है। आगे बोल रहा है unique solution with x y z rational numbers, भाई five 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 they are rational, तो B option is correct. Okay, C option exactly two solutions, ये भी गलत। डी ऑप्शन नो सॉल्यूशन, ये भी गलत। तो अपना answer will be option B. Okay, चलिए, तो यहां पे अपना ये क्वेश्चन खत्म होता है। नेक्स्ट क्लास के लिए आपको एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, उसको आप ढंग से ट्राई करना। ओके, देखिए नेक्स्ट स्लाइड पे अपना क्वेश्चन आ रहा है ये, ठीक है, thank you.